दोस्तों, हालात कोई भी हो, जो धर्म की रक्षा करता है, धर्म उसकी भी रक्षा करता है।
जो धर्म की रक्षा करता है, धर्म उसकी भी रक्षा करता है।
ऐसा मैंने किसी शो में सुना था। अगर आप आज की डेट में देखोगे तो जो इंसान किसी भी स्थिति में है, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो या फिर स्ट्रगलर हो, कुछ भी हो, अगर वो उस स्थिति में पैसे को बचाता है तो पैसा भी उसको बचाता है।
तो पैसा भी उसको बचाता है।
तो दोस्तों, इसके लिए आपको भी म्यूचुअल फंड में निवेश करना शुरू कर देना चाहिए। लेकिन दोस्तों, प्रॉब्लम ये आती है, हम बहुत सारी वीडियोस देखते हैं, उसमें म्यूचुअल फंड की अच्छाई बताई जाती है, लेकिन कुछ चीज़ें जो थोड़ा सा गलत है लेकिन वो हमें नहीं बताया जाता है। रीज़न शायद उनके वीडियोस की व्यूज़ बढ़ जाए, रीज़न कुछ भी हो मुझे नहीं पता, हर यूट्यूबर्स का अपना खुद का व्यू होता है। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको ELSS fund के बारे में बताऊंगा, जिसमें मुझे एक पॉइंट बहुत गलत लगा और आप भी अगर इसमें निवेश करोगे तो आपको ये पॉइंट थोड़ा सा गलत लग सकता है। तो चलिए जानते हैं क्या है ELSS fund का डार्क साइड और हमें ELSS fund में किस तरह से निवेश करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दो यार, और सब्सक्राइब करने के बाद मंदिर का घंटा ज़रूर दबा देना, और साथ में अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट ज़रूर कर देना। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ यार लाइक भी कर ही देना। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट नहीं खोला है तो आप ऐसा Paytm money के साथ, Angel broking के साथ, Upstox के साथ, ग्रो ऐप के साथ और भी कई प्लेटफॉर्म्स हैं जहां की आप अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हो। लेकिन आप हर किसी के चार्जेस को देख लो, अगर आपको समझ में ना आए तो मैं एक वीडियो बना दूंगा कि किसका चार्जेस सही है अगर आप डीमेट अकाउंट खुलवाना चाहते हो तो। और दोस्तों, आप अपना डीमेट अकाउंट ज़रूर ओपन कर ले, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली स्टॉक्स में निवेश करना चाहते हो, डिविडेंड का फ़ायदा उठाना चाहते हो और स्टॉक के स्प्लिट्स का फ़ायदा उठाना चाहते हो और स्टॉक के परफॉर्मेंस का फ़ायदा उठाना चाहते हो, तो ऐसा हो सकता है यदि आप डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में निवेश करो तो। लेकिन म्यूचुअल फंड में भी निवेश करते रहें। तो दोस्तों, आज हम इस टॉपिक पे बात नहीं करने वाले हैं, बात करने वाले हैं ELSS fund की एक डार्क साइड के बारे में। दोस्तों, अगर आप ELSS fund में SIP करोगे, जैसा कि मैंने स्टार्ट किया था, अगर आप ELSS fund में SIP करोगे तो ये तीन साल के लिए लॉक हो जाता है। लेकिन कोई ये नहीं बताता कि जैसे अगर आपने जनवरी में SIP शुरू किया तो आपका तीन साल बाद उस जनवरी में आपने जितना भी अमाउंट निवेश किया था, मान लो हज़ार रुपये निवेश किया था, तो तीन साल बाद आपका वो हज़ार रुपये रिलीज़ होगा। कब? जब आपने उस जनवरी में किया था। मान लो आपने 2020 के जनवरी में एक हज़ार रुपये निवेश किया होगा, तो वो तीन साल बाद यानी कि 2023 में आपको जनवरी में एक हज़ार रुपये रिलीज़ होगा। और जैसा कि आपने एक हज़ार रुपये SIP के थ्रू निवेश करना शुरू किया था, तो 2020 में आपने जनवरी में एक हज़ार डाला, फिर फरवरी में डाला और इसी तरह से आप डालते रहे पूरे तीन साल तक। तो वो तीन साल कंप्लीट होने के बाद आपका पूरा तीन साल का पैसा, मान लो आपने तीस हज़ार रुपये जमा कर लिए, मैं बस बता रहा हूँ कि अगर आपने तीस हज़ार रुपये जमा कर लिए होंगे तो क्या होगा।
तो मान लो आपने तीन साल में तीस हज़ार रुपये कंप्लीट कर लिए एस I P के थ्रू, तो आपको तीन साल बाद क्या पूरा पैसा तीस हज़ार रुपये मिल पाएगा? नहीं, आपको आपने तीन साल पहले जनवरी में जो डाला था वो आपको तीन साल बाद उस जनवरी में मिलेगा। हज़ार रुपये डाला था तो उस हज़ार रुपये का जितना भी रिटर्न्स होता है उतना मिलके आपको अगले तीन साल बाद के जनवरी वाले में रिटर्न्स मिलेगा। उसी तरह से 2020 के फरवरी का इन्वेस्टमेंट का अमाउंट तीन साल बाद के फरवरी में मिलेगा। मार्च का इन्वेस्टमेंट तीन साल के बाद वाले मार्च में मिलेगा। इसका मतलब सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान में अगर आप तीन साल तक निवेश करते हो तो आप Lock in Period से हट जाते हो, ठीक है। तीन साल के बाद Lock in Period ख़त्म हो जाता है, लेकिन हर मंथ के लिए नहीं, किसी एक मंथ के लिए। जैसे जैसे वो मंथ आगे बढ़ता जाएगा आपका बाकी के लॉक अमाउंट्स भी खुलते जाएंगे। तो अगर आप एसआईपी के थ्रू तीन साल तक कंटिन्यू ELSS fund में निवेश करते हो तो आपको एक और काम करना चाहिए कि तीन साल तक निवेश करने के बाद उस पैसे को नहीं निकालना चाहिए। आपको टोटल अमाउंट तीन साल नहीं छः साल बाद निकालना है। 2020 का पैसा आपको 2026 में निकालना है। आपका अमाउंट भी बड़ा हो जाएगा, आपको रिटर्न्स भी अच्छा खासा मिलेगा। लेकिन मुझे लगता है अगर आप ELSS fund में निवेश कर रहे हो तो आपको लमसम अमाउंट के साथ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। उसमें होगा ये कि आप किसी एक टाइम में एक लाख रुपए डाल रहे हो तो होगा ये कि वो एक लाख रुपए तीन साल बाद जितना भी होना होगा वो हो के आपके डैशबोर्ड में शो होने लगेगा। तो अगर आप उस अमाउंट को तीन साल बाद रिडीम भी करना चाहें आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एसआईपी वाले में आपके हर अमाउंट का, हर निवेश का, हर महीने का तीन साल कंप्लीट होना ज़रूरी है विड्रॉ लेने के लिए, रिडीम करने के लिए ELSS fund से। तो दोस्तों ये डार्क साइड मैंने यूट्यूब पे कहीं नहीं देखा। जब मैंने निवेश करना शुरू किया था और मेरा तीन साल कंप्लीट हुआ तो मैं निकालने की कोशिश किया तो मुझे ये इशू लगा, तो मैंने सोचा कि चलो सभी व्यूअर्स को बता देते हैं कि ऐसा भी होता है। I hope ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों बहुत जल्द आपको बेस्ट म्यूचुअल फंड मिलेंगे 2023 के लिए, तो उस वीडियो का वेट ज़रूर करें और अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट ज़रूर करें। तो दोस्तों आज का ये छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं, और वीडियो में अगर आपको कोई त्रुटि दिखे तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं ब्रेक के बाद एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।